सीएम Trivendra Singh Rawat ने पौड़ी गढ़वाल में जिंदा जली छात्रा के निधन पर शोक व्यक्त किया है। CM रावत ने कहा कि लाख कोशिशों के बावजूद भी पीड़ित छात्रा को न बचाने का मलाल है। सफदरजंग अस्पताल में सबसे बेस्ट बर्न यूनिट है, जहां पीड़िता को इलाज के लिए भेजा गया था, लेकिन वहां पीड़िता के इलाज के दौरान मौत हो गई। इसके साथ ही CM रावत ने कहा कि दुख की इस घड़ी में सरकार छात्रा के परिवार के साथ है।
ऐसा है कि उस बच्ची को बचाने का भरसक प्रयास किया गया और डॉक्टर्स की रिकमेंडेशन पर और उनके परिवार वालों से बातचीत करके, उसके दादाजी मिले थे, उनकी माँ मिली थी मुझे जब मैं अस्पताल में गया था, तो उनसे बातचीत करके हम, क्योंकि देश में सबसे अच्छी जो व्यवस्था है बर्न के लिए वो सफदरजंग हॉस्पिटल दिल्ली में है, वहाँ पर हमने भेज, उनको भेजा था, लेकिन दुर्भाग्य से तमाम प्रयासों के बाद भी उस बच्ची को नहीं बचाया जा सका। हमारे लिए बड़ा सेटबैक है और अब तो उस आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना की जा सकती है।
इसके अलावा CM रावत ने कहा कि Uttarakhand में महिलाओं के साथ छेड़छाड़ की बढ़ती घटनाओं पर सरकार काफी सख्त है और पुलिस अधिकारियों को कड़े निर्देश दिए गए हैं कि मंचलों का सही से इलाज किया जाए। साथ ही सीएम ने कहा कि महिलाओं के साथ छेड़छाड़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। गौरतलब है कि पौड़ी में छात्रा के ऊपर पेट्रोल छिड़क कर एक मनचले दरिंदे ने आग लगा दी थी, जिसके बाद पीड़िता को इलाज के लिए ऋषिकेश एम्स में भर्ती कराया गया था, जिसके बाद में सीएम त्रिवेंद्र रावत ने पीड़िता को इलाज के लिए सफदरजंग अस्पताल में भेजा, लेकिन जिंदगी और मौत से जूझ रही पीड़िता ने दम तोड़ दिया। Punjab Kesari Tv के लिए Dehradun से कुलदीप रावत की रिपोर्ट।